राम राम प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने Formnotice यूट्यूब चैनल के ऊपर। इस वीडियो के अंदर बात करेंगे भाई CET exam हुआ था जो पाँच और छः नवंबर को एनटीए के द्वारा लिया गया था, उसकी जो आंसर की थी वो जारी कर दी गई थी एनटीए के द्वारा। लेकिन उस आंसर की के अंदर भाई चार से पाँच क्वेश्चनों के जो आंसर थे वो गलत बताए गए थे। लेकिन जिन बच्चों ने क्या ऑब्जेक्शन लगाया, क्या उन्हीं बच्चों को उसके नंबर मिलेंगे या सभी बच्चों को नंबर मिलेंगे? आज कुछ मैसेज हैं जो वो वायरल हो रहे हैं भाई, उन मैसेजों के बारे में भी आप लोगों को बताएंगे, जिसके अंदर लिखा हुआ है कि जिन बच्चों ने ऑब्जेक्शन लगाया उन्हीं को नंबर मिलेंगे भाई। आप लोगों को बताएंगे कि क्या वो सच है या झूठ है, किन को नंबर मिलेंगे या किन को नहीं मिलेंगे भाई। इसके अलावा इस वीडियो के अंदर बता देता हूँ भाई, जो CET exam है उसको क्वालिफाई करवाने के लिए भाई सत्रह दिसंबर को भाई सुबह ग्यारह बजे चरखी दादरी के अंदर भाई सभी बच्चे इकट्ठे हो-, होने जा रहे हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जाएं। वहाँ पर जो लोकेशन है भाई हाथी पार्क है कोई आसपास वहाँ पर, अ, चरखी दादरी ज़िले के अंदर, तो आप सभी को वहाँ पर इकट्ठा होना है सुबह ग्यारह बजे। और वहाँ पर जितने भी हरियाणा के टीचर हैं सभी टीचर आएंगे, डीसी साहब को ज्ञापन सौंपा जाएगा। लेकिन जो प्रदर्शन किया जाएगा वो शांतिप्रिय प्रदर्शन किया जाएगा। जितने भी टीचर आएंगे वहाँ पर आप लोगों को मिलेंगे। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जाए, क्योंकि पाँच दस बच्चों से कुछ नहीं होगा। लगभग वहाँ पर हज़ार दो हज़ार बच्चों की संख्या होगी, तभी जाकर डीसी साहब को पता चलेगा कि हाँ भाई बहुत सारे बच्चे हैं जो वो CET exam को क्वालिफाई करवाना चाहते हैं। इसके अलावा भाई इसी वीडियो के अंदर बात बता देता हूँ आप लोगों को कि जो कल मीटिंग हुई थी हरियाणा सरकार, जो HSSC members, member थे और जो ह-, और जो HSSC चेयरमैन साहब भूपाल सिंह खदरी और जो सचिव हैं संजीव कौशल साहब, उनके नेतृत्व में कल मीटिंग ली गई थी कि हरियाणा के अंदर जितनी भी सी ग्रुप की वैकेंसी थी जो वो खाली थी उसका ब्यौरा मांगा गया था पंद्रह दिसंबर तक। तो उस ब्यौरे के बारे में बता देता हूं कि आप लोगों को लगभग भी बाईस हज़ार पदों का ब्यौरा है जो HSSC विभाग को भेज दिया गया है। बहुत बड़ी खुशी की बात है कि लगभग भाई पंद्रह दिसंबर की शाम के सात या आठ बजे तक की जो मेरे पास सूत्रों के हवाले से खबर पहुंची है कि लगभग भाई बाईस हज़ार पदों के ऊपर जो वैकेंसी है उसका डाटा है जो वो HSSC आयोग के पास भेज दिया गया है। अब आप लोगों का जो रिजल्ट है लगभग भाई पच्चीस दिसंबर तक जारी करने के बाद लगभग भाई बत्तीस से चालीस हज़ार के बीच में आप लोगों के लिए जो एडवर्टाइजमेंट है या जो वैकेंसी है उसका पोर्टल है जो वो खोल दिया जाएगा। यानी कि दो हज़ार तेईस के अंदर आप लोगों के लिए बहुत बड़ी भर्ती आने वाली है, तो आप सभी अपनी तैयारी में लग जाएं भाई। अब बात कर लेते हैं भाई जो ऑब्जेक्शन लगाया क्या उन्हीं बच्चों को नंबर मिलेंगे या किसको नंबर मिलेंगे भाई, इन सब बातों के बारे में जो मैसेज वायरल हो रहे हैं भाई वो मैसेज भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो ये स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि भाई Haryana CET में जिसने ऑब्जेक्शन लगाए हैं सिर्फ उसी को नंबर मिलेंगे HSSC मेंबर। ये किसी बच्चे ने एडिट किए हुए हैं भाई, ये फेक मैसेज हैं, ऐसे मैसेजों से आप सावधान रहें भाई। इसके अलावा एक मैसेज और है वो भी आप लोगों को दिखाई देता हूं भाई स्क्रीन के ऊपर। ये है भाई CET exam में जिन बच्चों ने ऑब्जेक्शन लगाए भाई उन्हीं को मिलेंगे नंबर। सोर्स बता रहे हैं भाई HSSC WhatsApp number reply, यानी कि जो HSSC बोर्ड के द्वारा जो व्हाट्सएप नंबर या हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया था उसके सोर्स दिखाए गए हैं भाई। और इसके पिछले मैसेज के अंदर दिखाया गया कि HSSC मेंबर साहब ने बोला भाई ऐसे मैसेज हैं जो वो फेक हैं, किसी को बदनाम करने की कोशिश मत करो भाई। अगर ऐसे कोई मैसेज हैं तो वो हकी तो नोटिस भी जारी किया जाता। आज तक इंडिया के अंदर ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं हुआ और न ही हरियाणा के अंदर की किसी भी क्वेश्चन के ऊपर अगर कोई बच्चा ऑब्जेक्शन लगाता है, एक सिंगल बच्चा भी अगर किसी क्वेश्चन के ऊपर ऑब्जेक्शन लगाता है, अगर वह क्वेश्चन उस आयोग के द्वारा सही मान लिया जाता तो उन सभी बच्चों को उस क्वेश्चन के अंक मिलेंगे जिसने उस जिस जिस बच्चे को उसके अंक नहीं मिले थे। यानी कि अगर वो क्वेश्चन सही मान लिया जाता तो वो सभी बच्चों का सही होगा, चाहे वो एक बच्चा हो, चाहे वो सौ बच्चे हों, चाहे वो सभी बच्चे हों भाई। तो ऐसे मैसेज और अफवाहों से दूर रहें भाई। हो सकता है कि ये किसी की एडिट हो या कोई हो सकता है कि भाई जानबूझकर आप लोगों को गुमराह कर रहा है, तो ऐसे बच्चों से दूर रहें, अपनी तैयारी को निरंतर जारी करते रहें भाई। तो अगर कोई ऑफिशियल नोटिस ऐसा जारी होगा तो आप लोगों को सबसे पहले हमारी ऑफिशियल वेबसाइट और टेलीग्राम चैनल के ऊपर सबसे पहले और सबसे अच्छी जानकारी के साथ बताएंगे भाई। तो ऐसे मैसेजों से दूर रहें और ऐसे लोगों से दूर रहें जो आपके भविष्य के साथ खिलवाड़ करते हैं। तो एक बार फिर बता देता हूं आप लोगों को, अगर किसी ने भी ऑब्जेक्शन लगाया, अगर किसी ने ऑब्जेक्शन नहीं लगाया है तो भाई नंबर सभी को मिलेंगे। अगर वह क्वेश्चन आप लोगों का ठीक है तो उसके नंबर सभी को मिलेंगे, चाहे आप लोगों ने ऑब्जेक्शन लगाया है या नहीं लगाया। अगर एक सिंगल बच्चे ने भी उस क्वेश्चन के ऊपर ऑब्जेक्शन लगाया है तो आप सभी को उसके नंबर मिलेंगे अगर वह क्वेश्चन सही है तो। इसके अलावा भाई हमारी ऑफिशियल वेबसाइट और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना दोस्तों, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Thank you.